नमस्कार, टॉप वन Hindustan पर आपका स्वागत है। इस साल का दूसरा और आखिरी सूर्य ग्रहण आज यानी 25 अक्टूबर को लगने जा रहा है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आज लगने वाले सूर्य ग्रहण का समय क्या रहेगा और इसके साथ ही सूतक काल कब तक रहेगा। इस वीडियो को आप ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा क्योंकि इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी देंगे। ऐसे में अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा और साथ ही ऐसे वीडियोस देखने के लिए बिना किसी देरी के चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। आइए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कि सूर्य ग्रहण कितने बजे लगेगा और कितने बजे खत्म होगा। तो आपको बता दें, भारत में ये सूर्य ग्रहण दिन में दो बजकर उनतीस मिनट से आरंभ हो जाएगा, जो कि चार घंटे तीन मिनट तक चलेगा। सूर्यास्त होने के बाद भी ग्रहण रहेगा। ऐसे में शाम के छह बजकर बत्तीस मिनट पर सूर्य ग्रहण समाप्त हो जाएगा। आपको बता दें, ये सूर्य ग्रहण पूर्ण सूर्य ग्रहण नहीं है, आंशिक सूर्य ग्रहण है। ऐसे में सूर्य पूरा चांद के पीछे नहीं छुपेगा। बात करें कि ये सूर्य ग्रहण कहां-कहां दिखाई देगा तो आपको बता दें, भारत के लगभग सभी जगहों पर ये सूर्य ग्रहण देखने को मिलेगा। इसके साथ ही यूरोप, उत्तरी पूर्वी अफ्रीका और पश्चिम एशिया के कुछ हिस्सों में ये सूर्य ग्रहण देखने को मिलेगा। बात करते हैं कि सूर्य ग्रहण के दौरान क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। तो आपको बता दें, ज्योतिष शास्त्रों के अनुसार सूर्य ग्रहण के दौरान कोई भी शुभ कार्य नहीं किए जाते हैं और सूर्य ग्रहण के दौरान खाना पीना भी नहीं किया जाता और खास तौर पर गर्भवती स्त्रियों को यह सलाह दी जाती है कि वे घर से बाहर न निकले। वहीं बात करें क्या सूर्य ग्रहण को सीधी आंखों से देखना नुकसानदायक हो सकता है, तो इसका जवाब होगा बिल्कुल हाँ। सूर्य ग्रहण को सीधी आंखों से नहीं देखना चाहिए। वैसे सूर्य को भी सीधी आंखों से नहीं देखना चाहिए क्योंकि इसकी रोशनी काफी ज्यादा होती है और इसीलिए आंखों के कई पार्ट डैमेज हो सकते हैं और सूर्य ग्रहण के समय भी इसी कारण आपको सूर्य को सीधी आंखों से नहीं देखना चाहिए। इसके साथ ही सूर्य ग्रहण के समय कई सारी हानिकारक किरणें धरती पर आती है जो कि सीधी आपकी आंखों में न चली जाए, इसलिए खास इक्विपमेंट की मदद से ही आपको सूर्य ग्रहण को देखना चाहिए। बात करें कि समय क्या रहेगा तो आपको बता दें कई जगहों पर अलग-अलग समय बताए जा रहे हैं। ये समय हर एक शहर और हर एक राज्य को लेकर है। कुछ राज्यों में कम समय के लिए सूर्य ग्रहण देखने को मिलेगा तो कुछ राज्यों में ज्यादा समय तक सूर्य ग्रहण देखने को मिलेगा। लेकिन इस वीडियो में हमने जो आपको समय बताया है ये भारतीय दृष्टिकोण से बताया है, यानी कि पूरे भारत में कब तक सूर्य ग्रहण देखने को मिलेगा इसको लेकर ये हमने समय बताया है। ऐसे में जो सूतक है वो सूर्य ग्रहण के समाप्त होते ही समाप्त हो जाएगा। ये थी पूरी जानकारी सूर्य ग्रहण को लेकर। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को आप लाइक करेगा और साथ ही ऐसे वीडियोस देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।